कई बार हमें आवश्यकता होती है एक ऐसे टूल की जिसकी सहायता से हम किसी भी डॉक्यूमेंट को या बुक्स को स्कैन करके पीडीएफ फाइल के रूप में सेव कर सकें। इसके लिए हम तरह तरह की थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि आपके मोबाइल के अंदर गूगल की तरफ से बाय डिफ़ॉल्ट एक ऐसी एप्लीकेशन दी जाती है जिसकी सहायता से आप आसानी से पीडीएफ फाइल्स को स्कैन कर सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करूंगा एक ऐसे ही टूल की जानकारी जो गूगल की तरफ से हमें प्रोवाइड करवाया जाता है और जिसका नाम है Google drive. तो वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं M S tech talks. Google drive एक ऐसा टूल है जो फ्री में गूगल की तरफ से हम सबको दिया जाता है और हमारे सभी के मोबाइल के अंदर प्री इंस्टॉल्ड ये एप्लीकेशन हमें देखने को मिलती है। लेकिन जिस किसी के मोबाइल में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो पहले से, वो गूगल प्ले स्टोर से जा करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकता है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि इसके अंदर आपको किसी भी तरह का वाटरमार्क नहीं देखने को मिलता और किसी भी तरह की लिमिटेशन नहीं है कि कितने पेजेज आप स्कैन कर सकते हैं या नहीं, आप अनलिमिटेड पेजेज को स्कैन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस एप्लीकेशन की सहायता से कैसे डॉक्यूमेंट्स को या बुक्स को स्कैन किया जाता है। सबसे पहले हम Google drive को ओपन करेंगे। उसके बाद में राइट साइड में नीचे की तरफ आपको प्लस का निशान दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको स्कैन के आइकन पर क्लिक करना है और उसके बाद में आपके मोबाइल का कैमरा ओपन हो जाता है और आप किसी भी डॉक्यूमेंट को, किसी भी बुक के पेज को स्कैन कर सकते हैं और पीडीएफ फाइल बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं इस पेज को स्कैन करूँगा और ये इस तरीके से स्कैन हो जाता है। आपको लगता है फ़ोटो ब्लर आई है या सही तरीके से स्कैन नहीं हुआ तो रिट्राई वाला जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करके और दोबारा से इसको आप स्कैन कर सकते हैं। यदि आपको ओके लगता है तो आप ओके के बटन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद में ये जो पेज है ये स्कैन हो करके और आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर जो कलर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेकेंड नंबर पर, इस पर आप क्लिक करके इसका कलर चेंज कर सकते हैं। यदि मान लीजिए आपको ब्लैक एंड वाइट चाहिए तो आपको ये ब्लैक एंड वाइट ऑलरेडी ये स्कैन हो चुका है। कलर्ड चाहिए तो आप कलर्ड पर भी क्लिक कर सकते हैं और कलर्ड फाइल जैसे कि ओरिजिनल फाइल होती है वैसा का वैसा ये स्कैन कर पाएगा। मान मान लीजिए हमें ये स्कैन कलर में चाहिए तो हम कलर के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको ओके कर देंगे। उसके बाद में आप इसको रोटेट करना चाहें तो रोटेट भी आप कर सकते हैं बड़ी आसानी के साथ में। और इसके बाद में यदि आप इसको कम या ज़्यादा क्रॉप करना चाहें, एडजस्ट करना चाहें तो यहाँ से आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, मैनुअली भी आप कर सकते हैं यदि सही तरीके से नहीं हो पाता है तो। और उसके बाद में आप डन पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर ये एक पेज स्कैन हो चुका है। यदि आप इसको एक ही पेज को स्कैन करना चाहते हैं तो आप सेव बटन पर क्लिक कर दीजिए और ये फाइल एक पीडीएफ फाइल के रूप में सेव हो जाएगी सिंगल पेज की। लेकिन आप मल्टीपल पेजेज को स्कैन करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि एक फ़ाइल बने और उसके अंदर बहुत सारे पेजेज हों, हो सकता है आप पूरी बुक को स्कैन करना चाह रहे हों, तो उसके लिए आपको प्लस के निशान पर क्लिक करना होगा और फिर से कैमरा एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाएगी और आप पेज उसका दूसरा लेकर के और उसको आप स्कैन कर सकते हैं।
ये देखिए दूसरा पेज स्कैन कर दिया मैंने। इसके बाद में आप ओके पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद में ये यहाँ पर दिखाएगा कलर के अंदर। इसको आप एडजस्ट करना चाहें, वैसे तो ये एकदम सही तरीके से स्कैन हुआ है, लेकिन आपको लगता है सही तरीके से स्कैन नहीं हुआ तो आप इसको क्रॉप कर सकते हैं मैनुअली और यहाँ से इसको एडजस्ट कर सकते हैं और इसके बाद में डन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद में आपको और ज़्यादा पेजेस करने हैं तो सेम उसी तरीके से प्लस के निशान पर क्लिक कीजिए और उसके बाद में नेक्स्ट पेज को आप ले लीजिए और उस पेज को आप स्कैन कर सकते हैं। ये देखिए ये नेक्स्ट पेज को भी मैंने स्कैन कर दिया। इसके बाद में ओके पर क्लिक कर देंगे और ये आपको लग रहा है इस बार कि सही तरीके से स्कैन नहीं हुआ तो ये जो क्रॉप का बटन आपको दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे और इसको सही तरीके से एडजस्ट कर लेंगे। ये जो पॉइंट्स हैं इनको आगे पीछे खिसका करके और उसको सही तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हैं मैनुअली भी, ऑटोमेटिक नहीं आता है कभी कभार किसी केस में तो। इसके बाद में आप डन पर क्लिक कर देंगे और ये सही तरीके से स्कैन हो जाता है। तो इस तरीके से आप एक से ज़्यादा पेजेस को स्कैन कर सकते हैं आसानी के साथ में। एक से ज़्यादा का मतलब ये है कि इसमें कोई आपको लिमिट नहीं दी गई है। यहाँ पर चाहे जितना भी आप स्कैन करें, एक पेज, दस पेज, बीस पेज, पचास पेज, जितने भी पेजेज आप यहाँ पर स्कैन करना चाहते हैं वो बड़ी आसानी के साथ में आप कर सकते हैं। और जब भी आपका काम कंप्लीट हो जाए तब आप बस यहाँ पर सेव पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में ये फाइल का जो नेम है वो आपको शो करेगा। आप यहाँ पर इसको रीनेम कर सकते हैं, जो भी इस फाइल का नाम आप देना चाहें। मान लीजिए मैंने इसको एक्स वाई जेड कर दिया है और ये मेरे गूगल अकाउंट के अंदर, मेरे ड्राइव के अंदर सेव हो जाएगा। अब ये देखिए ये फाइल सेव हो चुकी है। इसको जैसे हम रिफ्रेश करेंगे ये यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगी। ये देखिए ये फाइल दिखाई दे रही है। अब इसको आप रीड कर सकते हैं यहाँ से। ये देखिए जो फाइल हमने स्कैन की थी वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। यदि इस फाइल को आप किसी के साथ में शेयर करना चाहते हैं तो थ्री डॉट्स पर क्लिक करके और यहाँ से सेंड एक कॉपी पर क्लिक करके और इसको आप व्हाट्सएप या अन्य किसी एप्लीकेशन के ऊपर शेयर कर सकते हैं। या आप अपने मोबाइल के अंदर ऑफलाइन डाउनलोड करके रखना चाहते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके इसको आप डाउनलोड करके अपने मोबाइल के अंदर सेव करके भी रख सकते हैं। तो इस तरह से Google drive की सहायता से फाइल्स को स्कैन किया जा सकता है, पीडीएफ में कन्वर्ट किया जा सकता है। और आप चाहें तो Google drive के ऊपर भी सेव कर सकते हैं और आप चाहें तो अपने मोबाइल में ऑफलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं और डायरेक्टली किसी के साथ में शेयर भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको tutorial के अंदर बताया। आप इस फीचर के बारे में पहले से जानते थे या नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।